अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है कि सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो मैं आप लोगों के क्वेश्चंस पढ़ रही थी और वहाँ पे किसी ने मुझसे पूछा हुआ था कि काइंडली vitamin C से रिलेटेड एक वीडियो बना दें कि vitamin C क्या है, इसके क्या फ़ायदे हैं, और स्पेशली एक प्रोडक्ट को थोड़ा सा डिस्कस करते हैं जो कि हमारे यहाँ बहुत कॉमन है, CaC की tablets, जो कि एफरवेसेंट tablets आती हैं। इसका क्या मतलब होता है कि ये वो tablets हैं जिनको आप पानी में डालते हैं और जैसे खुद ही से डिज़ोल्व हो जाती है। तो इन ऐसी तरीके की tablets को हम कहते हैं एफरवेसेंट tablets. तो CaC की जो tablets आती हैं उनसे रिलेटेड एक वीडियो बनाते हैं। तो आज की वीडियो में हम कवरेज करने की कोशिश करेंगे कि vitamin C क्या है, इसके मुतल्लिक थोड़ा सा मैं आप लोगों के कंसेप्ट क्लियर करने की कोशिश करूँगी। तो चलें फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अच्छा, जैसे कि नाम से पता चल रहा है vitamin C एक vitamin है और ये एस्कॉर्बिक एसिड इसके अंदर मौजूद है। Vitamin C एक वाटर सॉल्युबल vitamin है। Vitamin यूजली दो तरीके के होते हैं, या तो लिपिड सॉल्युबल होता है या तो फिर वो वाटर सॉल्युबल होता है। ठीक है, लिपिड सॉल्युबल का ये मतलब होता है कि वो हमारी बॉडी के अंदर ज़्यादा देर तक रुकते हैं, ज़्यादा देर तक स्टे करते हैं। लेकिन जो वाटर सॉल्युबल vitamins हैं वो 24 घंटे से ज़्यादा हमारी बॉडी के अंदर नहीं रहते। वो क्या होते हैं कि वो बॉडी से निकल जाते हैं थ्रू यूरिनेशन या स्टूल के ज़रिए वो पास हो जाते हैं। तो इनका वक्त कम होता है बॉडी में स्टे करने का। अब इससे हमें क्या बात समझ आती है कि इसको लेने का तरीका भी ये हुआ कि रोज़ लेना पड़ेगा, और वो vitamin जो ज़्यादातर आपकी बॉडी में स्टे करते हैं वो आप 2 दिन बाद भी अगर लेंगे या उसका टाइम ड्यूरेशन जो है वो ज़्यादा होगा। तो इस तरीके से हम क्लासिफिकेशंस करते हैं vitamin की। तो vitamin C जैसे मैंने जिक्र किया कि एस्कॉर्बिक एसिड है और ये वाटर सॉल्युबल vitamin है। साथ ही में इसकी प्रॉपर्टीज़ की थोड़ी बात करें तो ये एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ रखता है। मैंने पिछली वीडियो में कवरेज की थी एंटीऑक्सीडेंट से रिलेटेड कि एंटीऑक्सीडेंट क्या होता है। अब एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ का मतलब ये है कि बेसिकली आपके बॉडी से तमाम फ्री रेडिकल्स को रिमूव करता है। अब फ्री रेडिकल्स रिमूव होने से क्या होता है कि आपकी बॉडी के अंदर रिपेयरिंग का सिस्टम स्टार्ट होता है। तो इसी तरीके से vitamin C लेने के जो बहुत ज़्यादा फ़वाइद हो सकते हैं उनके कुछ कॉमन कॉमन मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहला तो है कि ये बोन्स की प्रोडक्शन में, बोन्स की रिपेयरिंग में, आपकी स्किन की प्रोडक्शन में, सेल्स की प्रोडक्शन में बहुत ज़्यादा अच्छा रोल प्ले करता है। इसके साथ ही आपकी इम्यूनिटी को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करता है। अभी आपका मस्कुलर सिस्टम हो गया, कोलेजन हो गए, इन सब की फॉर्मेशन के लिए vitamin C बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो अब बात कर लेते हैं कि vitamin C किस फॉर्म में मौजूद होता है। सबसे पहले तो हम नेचुरल ऑर्गेनिक फॉर्म्स की बात करेंगे कि हमारे कौन से फूड्स में, फ्रूट्स में या वेजिटेबल्स में मौजूद है। तो vitamin C हम सब बहुत ज़्यादा फेमिलियर है कि ऑरेंजेस में है, लेमन में है, इसके अलावा स्ट्रॉबेरीज, आपकी ब्रोकली हो गई, इसके अलावा रेड पेपर हो गया, हाँ बेल पेपर, उसके बाद मीट। तो ये तमाम वो चीज़ें जिसके अंदर vitamin C एक बहुत अच्छी मिकदार में जो है वो मौजूद होता है। इसके बाद मैं एक मज़े की बात आपके साथ डिस्कस करती हूँ कि जैसे कि मैंने जिक्र किया कि vitamin C एक वाटर सॉल्युबल vitamin है, तो हमारी बॉडी इसको खुद से बना नहीं सकती और ना तो इसको रख सकती है, स्टोर कर सकती है, क्योंकि ये वाटर सॉल्युबल है तो ये बहुत जल्दी जो है आपकी बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो जाता है आपकी यूरिनेशन में। इसलिए ज़रूरी है कि रोज़ vitamin C को लिया जाए, या तो फिर फूड या फ्रूट की फॉर्म में, और अगर आप इस तरीके से नहीं ले रहे तो डेफिनेटली आपको फिर सप्लीमेंटेशन की तरफ जाना पड़ेगा और तो उस तरीके से आपको जो है वो vitamin C को लेना पड़ेगा।
अब एक दिन में एक हेल्दी इंडिविजुअल को जो vitamin C required है वो ऑलमोस्ट 75 mg की रिक्वायरमेंट है। अब मज़े की बात यह है कि अगर हम एक ऑरेंज की बात करते हैं तो एक ऑरेंज में कितना हमें vitamin C मिलता है, अगर हम वो पूरा खाते हैं तो 50 mg। तो ये देखें कितनी आसानी है कि अगर हम दिन के एक या दो ऑरेंजेस भी ले लेते हैं, उसकी कंजप्शन भी करते हैं, तो हमारी डेली की रिक्वायरमेंट vitamin C की पूरी हो जाती है। So that's when we don't need to go for supplements, कि हम सप्लीमेंटेशन की तरफ जाए, हमें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती अगर हम सही से अपनी यही रिक्वायरमेंट को पूरा करते हैं। इसलिए मैं कहती हूँ, बार बार बहुत फोकस करती हूँ। फिर जब मुझसे आप लोग पूछते हैं कि कोई medicine बता दें, तो इसलिए मैं कहती हूँ कि जी सबसे पहले आप खाने पीने के ज़रिए से अपनी ओन रिक्वायरमेंट्स को पूरी करने की कोशिश करें। हमारे खाने पीने में, फूड्स में, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, ये तमाम चीज़ें मौजूद हैं, बहुत अच्छी अमाउंट में मौजूद हैं। सो अगर आप उसी को इंटेक सही से करते हैं तो you don't need to go for supplements. But still हम फिर भी डिस्कस करेंगे कि CaC के सप्लीमेंट्स जो हैं उसमें किस तरीके से मौजूद है और उसका क्या फ़ायदा है, तो आगे चल के मैं आपसे वो भी डिस्कस करती हूँ। हम बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा एक अच्छी फॉर्मुलेशन कौन सी है, बहुत रिकमेंड की जाती है यूज़ करने वाली vitamin C के हवाले से, तो वो CaC की tablets हैं, 1000 mg में आती हैं। अब इसकी फॉर्मुलेशन को हम थोड़ा सा समझते हैं कि इसमें क्या क्या है, vitamin C के अलावा इसमें कौन कौन सी चीज़ें मौजूद हैं और किस तरीके से आपको फ़ायदा दे सकता है। इसकी फॉर्मुलेशन में बेसिकली vitamin C मौजूद है, जैसे कि नाम से पता चल रहा है। इसके अलावा vitamin B है, vitamin D3 है, calcium gluconate and calcium lactate. अब ये कैल्शियम की बेसिकली डिफरेंट फॉर्म्स हैं। जिस तरह कि हमारा एक कंपाउंड कभी भी एक फॉर्म में नहीं पाया जाता, वो अलग मुख्तलिफ फॉर्म्स में पाया जाता है। तो अब जैसे कि मैंने जिक्र किया कि CaC की फॉर्मुलेशन में ये तमाम कंपाउंड्स मौजूद हैं, तो इसकी वजह से क्या होता है कि इसकी एक्टिविटी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है और अच्छे इफेक्ट्स आते हैं। क्योंकि अगर आप कोई फ्रूट्स लेंगे या वेजिटेबल्स के ज़रिए से vitamin C लेंगे तो डेफिनेटली आपको वक्त लगेगा, स्लोली ग्रेजुअली आपको उसका इफेक्ट पड़ेगा। बस यही डिफरेंस होता है कि फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशंस के ज़रिए से अगर आप लेते हैं तो उसकी वजह से जल्दी इफेक्ट आता है। दूसरी मज़े की बात यह कि vitamin C जब भी vitd के साथ लिया जाता है तो हमेशा एब्जॉर्प्शन उसकी इंक्रीज़ हो जाती है, बहुत जल्दी असर देखने में मिलता है। इसीलिए अगर आप इसकी फॉर्मुलेशन में पढ़ें, ज़रूर इंग्रेडिएंट्स पीछे पढ़ा करें कि कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स उसमें मौजूद हैं, कितनी अमाउंट में मौजूद है। तो अगर आप CaC की पीछे लीफलेट में पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि vitamin C तो मौजूद है ही है, vitamin D भी है। अब vitd का यहाँ पे क्या रोल है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा उसकी एब्जॉर्प्शन को फास्ट करता है और इसी वजह से बहुत अच्छे इफेक्ट्स आते हैं vitamin C लेने के ज़रिए। इसके अलावा ये GSK की आती है, कॉमनली तौर पे आपको आराम से हर दुकान से मिल जाएगी। 400 रुपये की ऑलमोस्ट ये टैबलेट है, महीना आपका गुजर जाएगा इससे और बहुत अच्छी फॉर्मुलेशन है। डेफिनेटली मैं तो रिकमेंड करूँगी कि इसको अपनी डेली रूटीन का पार्ट ज़रूर बनाएं। लेने का तरीका यह है कि इसके लिए एज सच कोई ऐसी बात नहीं है कि आपने इसको सुबह के टाइम में लेना है या रात के टाइम में लेना है, लेकिन फिर भी रिसर्चेस हमारी ये कहते हैं कि आप रात के वक्त लें तो ज़्यादा बेहतर है। इसका क्या रीज़न है? इसका ये रीज़न है कि हमारी बोन्स यानी कि हमारी हड्डियाँ क्या होते हैं कि जो ओल्ड बोन्स होती हैं वो ट्रांसफॉर्म्ड होती हैं न्यू बोन्स में। तो रात के टाइम ऐसे प्रोसेसेस होते हैं, इसको कहते हैं सर्केडियन साइकिल। ये रात के टाइम चलती है। इससे क्या होता है कि आपकी तमाम वो बोन्स जो वीक हैं, जो ओल्ड बोन्स हैं, उनकी डिस्ट्रक्शन होती है और न्यू बोन्स बनती है। तो ये प्रोसेस होता है रात के वक्त। इसलिए हमारी रिसर्चर्स रिकमेंड करते हैं कि आप vitamin C को अगर रात के वक्त लें तो वो ज़्यादा अच्छा इफेक्ट दिखाएगा और बहुत जल्दी इंशाल्लाह आपकी उससे बेहतरी हो सकेगी। दूसरी बात, विद फूड विदाउट फूड आप दोनों तरीकों से ले सकते हैं, जैसे भी आप कंफर्टेबल हैं, but I would recommend to go for with food. अगर आप खाने के साथ लेते हैं तो क्या होता है कि vitamin C का एक बहुत कॉमन साइड इफेक्ट है GIT related effects, यानी कि आपका पेट ख़राब रहना, कॉन्स्टिपेशन के मसले हो जाना, पेट में दर्द रहना, डायरिया, कॉन्स्टिपेशन, ये तमाम चीज़ें हो सकती हैं। तो अगर आप इसको खाने के साथ लेते हैं तो ये एसिडिटी को कम करता है, जिसकी वजह से आपको ये GIT related issues जो हैं वो आपके रिड्यूस हो जाते हैं। अच्छा, तो अब एक और बड़े मज़े का फैक्ट आपके साथ मैं शेयर करती हूँ। एक बड़ा कॉमन कंसर्न क्वेश्चन ये होता है कि आजकल तो हर दूसरे मरीज़ को जो है वो हाइपरटेंशन है, डायबिटीज़ है। हर हमारा जो रिसर्चर्स बताती हैं कि दूसरे से तीसरा मरीज़ जो है वो इससे डील कर रहा है। तो अब वो मरीज़ जिनको हाइपरटेंशन है या वो मरीज़ जो डायबिटीज़ के हैं वो ये ले सकते हैं कि नहीं ले सकते? तो खुशी की बात यह है कि वो डेफिनेटली इसको ले सकते हैं और इसकी वजह से आपकी डायबिटीज़ भी कम होगी और इसकी वजह से आपकी हाइपरटेंशन भी कम होगी। अब आपके जहन में सवाल आएगा कि ये तो मीठी दवाई होती है, इसमें तो मिठास है, इसमें तो शुगर है। तो इसमें अगर शुगर है तो सिर्फ 3 mg है, जो कि बहुत कम अमाउंट है, लेकिन फिर भी मैं रिकमेंड करूँगी कि जो डायबिटीज़ के लोग हैं वो शुगर फ्री लें। इससे क्या होता है कि जब vitd और कैल्शियम को एक साथ लिया जाता है तो इसका इफेक्ट कुछ ऐसा आता है कि आपका जो हाइपरटेंशन है, हाई ब्लड प्रेशर है, वो भी रिड्यूस होता है। इसके साथ साथ आपकी जो डायबिटीज़ है प्रोडक्शन भी रिड्यूस होती है। तो ये आपकी डायबिटीज़ के लिए, हाइपरटेंशन ऐसे मरीज़ों के लिए भी बहुत अच्छा है vitamin C को लेना। तो लास्टली वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, तो बस अब कुछ साइड इफ़ेक्ट्स की बात कर लेते हैं, ठीक है। एक दिन में आप 500 mg तक इसको ले सकते हैं। 500 mg से अगर आप ज़्यादा लेंगे अपने vitamin C को तो डेफिनेटली आपको नुकसान देखने को मिलेंगे। मैंने GIT related बात करी, स्टमक अपसेट रहना, कॉन्स्टिपेशन, डायरिया, ये तो बहुत कॉमन इफेक्ट्स हो गए। इसके अलावा एक बहुत ख़तरनाक चीज़ जो हो सकती है वो है किडनी स्टोन्स। आपके स्टोन्स बनने लग जाएंगे अगर vitamin C की मिकदार आप बहुत ज़्यादा कंज्यूम करेंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि मैंने आप लोगों को इसके मुतल्लिक जितनी इन्फॉर्मेशन थी वो दे दी है, कैसे इस्तेमाल करना है, क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, कौन सा अच्छा प्रोडक्ट है vitamin C के हवाले से, कितने अमाउंट में आप ले सकते हैं। तो जिन्होंने मुझसे सवाल पूछा था, I hope so कि आप पूछना चाह रहे थे कि vitamin C के मुतल्लिक वीडियो बना दें। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप थोड़ी सी क्लैरिफाई हो सके होंगे। In case if you want to ask me any other question then please do let me know, I will try my best to answer you all. So इंशाल्लाह इसके साथ अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो मुझसे ज़रूर पूछिए। अल्लाह हाफ़िज़।